नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों अभी अभी क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं अंबुजा सीमेंट के। सबसे पहले आपने श्री सीमेंट के रिजल्ट्स देखे जो कि काफी खराब थे। उसके बाद अल्ट्राटेक सीमेंट, उसके भी नंबर्स कोई ज्यादा खास नहीं रहे। और अभी अंबुजा सीमेंट्स के भी नंबर आते हुए दिख रहे हैं जस्ट अभी अभी। मैं आप सभी के साथ रिजल्ट डिस्कस करूं उससे पहले जरा मार्केट का हाल देख लीजिए। निफ्टी अभी लाल निशान में फिसल चुका है, कहीं ना कहीं 9 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है और ये केवल 9 पॉइंट नीचे, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक भारी बिकवाली, भारी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अभी मैं आप सभी के साथ स्पेशली बात करने आया हूं अंबुजा सीमेंट के स्टॉक के बारे में, रिजल्ट्स के बारे में। लगभग लगभग स्टॉक अभी डेढ़ परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। जो नंबर्स हैं वो मैं आपको बता दूं काफी ज्यादा खराब है, बट स्टॉक रिकवरी देता हुआ दिख रहा है। 503 का लो लगाने के बाद 511 के लेवल्स पे अभी ट्रेड कर रहा है। 55 लाख शेयर्स अभी तक ट्रेड हो गए हैं, 1.5 करोड़ शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। स्टॉक में रिकवरी बन रही है, बट जो नंबर्स हैं वो नो डाउट बहुत ही ज्यादा खराब आते हुए दिखे हैं। अब बाकी अदानी ग्रुप का स्टॉक एक हो चुका है, तो अदानी ग्रुप के स्टॉक्स में अपने हिसाब से ही कामकाज चलता है। चलिए मैं आप सभी के साथ रिजल्ट्स डिस्कस करता हूं। दोस्तों स्टैंड अलोन बेसिस पे अगर बात करें इसके प्रॉफिट की तो 138 करोड़ पे आता हुआ दिखा है, जो कि काफी हैवी कट है। मैं आपको अगर बता दूं क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा कट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो 1048 करोड़ से प्रॉफिट घटकर सीधे एक सौ अड़तीस, one hundred thirty eight crore पे आता हुआ दिखा है, यानी ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट बहुत बड़ा कट है, 90% के समथिंग का कट देखने को मिल रहा है आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करूं तो 441 करोड़ से प्रॉफिट घटकर 138 करोड़ का आया है। बट मैं ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस को उतना कंपेयर नहीं करता हूं, मुझे मतलब है मार्केट के एस्टिमेट से। तो मार्केट का अनुमान पहले से यह था कि नंबर्स कमजोर आएंगे क्योंकि इनकी जो कॉस्ट है, पावर कॉस्ट, वो ज्यादा बढ़ती हुई दिख रही है, वो ज्यादा हुई है, इसी के चलते कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ रहा है सारे ही सीमेंट स्टॉक्स में। बट अनुमान था 250 करोड़ के प्रॉफिट का, जिसके सामने कंपनी ने 138 का प्रॉफिट पोस्ट करा है, 138 करोड़ का। तो काफी ज्यादा खराब नंबर्स दिख रहे हैं। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं और आगे बात करते हैं। जैसे कि मैंने आप सभी को बताया 441 करोड़ से प्रॉफिट घटकर काफी ज्यादा डाउन हो गया है। अगर इसकी सेल्स रेवेन्यू की बात करें तो लगभग 3237 करोड़ से बढ़कर thirty six hundred seventy crore पे आती हुई दिखी है जो सेल्स है, रेवेन्यू है। मैं आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बताऊं तो लगभग 4000 से घटकर ये सेल्स जो है आपकी बत-, आ, 3670 करोड़ पे आई है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिप है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखा जाए तो 3237 करोड़ से गा-, बढ़कर छत्तीस सौ सत्तर करोड़ पे ये सेल्स आती हुई दिखी है आप सभी को। तो सेल्स में जंप है हल्का, बट प्रॉफिट के नंबर जो है वो बहुत ही खराब है दोस्तों। अब बात करते हैं नेक्स्ट इसके बारे में, यानी कि मार्जिन्स मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूंगा। अगर आप सेल्स का भी अनुमान देखें तो वो 3600 करोड़ के समथिंग था, तो सेल्स जो है अनुमान से हल्की ज्यादा आती हुई दिखी है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, मार्जिन्स की बात करें तो यहां काफी बड़ा कट देखने को मिल रहा है आप सभी को। लास्ट क्वार्टर में हमने लगभग मार्जिन 17% के देखे थे, तो उसके सामने 8% पे आए हैं और ईयर ऑन ईयर बेस पे 22% से घटकर ये मार्जिन 8% के समथिंग आते हुए दिखे। तो ओवरऑल नंबर्स बहुत ही ज्यादा खराब है। मार्केट की एक्सपेक्टेशन जो है वो लगभग 12% के मार्जिन आनी चाहिए इस प्रकार की थी, और इनका एक आ, कहीं ना कहीं एडिशनल जो लॉस हुआ है वो लगभग 15 करोड़ का है। तो अगर वो भी एडजस्ट कर दें आप 138 करोड़ में तो भी कुछ ज़्यादा नहीं होगा, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन करोड़ का कहीं ना कहीं आएगा। तो ओवरऑल नंबर बहुत ही ज़्यादा खराब है, डिसअपॉइंट करते हुए दिख रहे हैं। स्टॉक के प्राइस के बारे में बात करें तो यहाँ रिकवरी बन रही है, तो रिजल्ट्स और प्राइस बिल्कुल डिफरेंट जा रहा है। बट मैं आपसे यही कहूंगा अगर कोई फ्रेश एंट्री लेना चाहता है तो वो बिल्कुल भी ना ले इस समय, क्योंकि नंबर्स स्क्रीन पे बहुत ही खराब दिख रहे हैं। बाकी ये अदानी ग्रुप का स्टॉक है, क्या करेगा पता नहीं, हरे निशान में भी जा सकता है। एंड आप लोग अगर मुझे कमेंट करो या आने वाले एक घंटे में हरे निशान में हो जाए तो उससे पहले आप एक बार नंबर चेक कर लेना। अगर आपको नंबर लगे कि अच्छे हैं तो जरूर करना कि भाई ये तो बढ़ गया, बट अगर उससे पहले बढ़ता है तो ये ट्रैपिंग कह भी सकते हैं, नहीं भी, क्योंकि अदानी ग्रुप के स्टॉक अपने हिसाब से भाग रहे हैं। मेरा काम था रिजल्ट्स बताना जो मैंने आपको बताया। प्राइस प्रिडिक्शन मैं नहीं कर सकता हूं इस स्टॉक के बारे में, क्योंकि अदानी ग्रुप के स्टॉक्स के बारे में प्राइस प्रिडिक्शन करना बहुत मुश्किल है। इस स्टॉक का चार्ट देखें तो सपोर्ट जरूर नियर बाय 490 के पास है, जहां पे बेस बना रहा है ये स्टॉक, तो वो एक सपोर्ट है स्टॉक के लिए, ऊपर में जगह खुली हुई है। तो ये मेरी पूरी वीडियो अंबुजा सीमेंट के स्टॉक को लेकर, होप आप लोगों को वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.